असलाम लेकों मॉन्टू स्टूरेंट्स हाव यू आई होब सो यू आर फाइं तोड़े विल स्टार्ट अवर इंग्लिश वर्क ओपन पेड नमबर 11 रीड क्वेस्टन नमबर 8 साइट वर्ड्स साइट वर्ड्स अब देखें हमने यह रीड किये थी क्लास्रूम में पेड न साइट वर्ड्स जो हैं बेसिकली यह हाई फ्रॉकंसी के होते हैं यह बार बार हमें दिखते हैं इनको हम स्पेल नहीं करते हैं इनको हम स्पेलिंग के बगार रीड आउट करते हैं साइट वर्ड्स को हमारे पास शूर्ड वूर्ड दिस बैट यह वर्ड्स हैं जो कि हमें जादा दिखाई दीते हैं यह सब words कौम से हैं side words हैं जिनको हम spell नहीं करते हैं ऐसे ही read out करते हैं जैसे मैंने read out किया भी आपके सामने a that and the to is on off search the words from the newspaper magazine tear them with the help of your hands paste it on a chart paper अब देखें टीचर ने पहले newspaper लिया है उसमें से side words को cut out किया है then chart लिये chart के पर paste किया है आपने भी same as it is words को ढूंड़ना है paste करना है cut करके newspaper से और फिर इस chart को stepter कर देना अपने इस page के साथ दाकि आप जब आपका work teacher check out करें तो उन्हें पता चल दे कि आपने यह धूंडे थे और इनको किया है the next question is write four side words which you collect from the newspaper आप देखें newspaper में से जो मैंने collect किये थे मैंने वो आपको दिखाए है चार्ट पे लगाई हुए है अब इसी को हमने write करना है box के अंदर okay and first box में हमने write करना है and क्योंकि teacher ने यह ढूंडे है आपको जो भी मिलेंगे आपने वो बले write करना है कि आपने कौन से ढूंडे है and the next word is to side word the next word the and the fourth word is see इस तरह आपने write करते ने और read out भी करना है right side words which you have learned आप वो पूछ रहे हैं कि आप वो side words जो हैं वो वले लिखे हैं जो आपने याद किये हैं हमने classroom में पे तो याद किये था ना पे नमबर 16 से आप वो भी write कर सकते हूं कि वो आपको याद है अब आपने write करना है a and on to और याद करें और कौन कौन से आपने याद किये थे for that is off और आप बापको जो जो भी याद होंगे side words आपने वो सब के साथ write कर देने हैं क्योंकि उन्हेंने का है आपने वो ही आई यहाँ पे write करनी है जो आपको याद होंगे ओके अब सब बच्चों ने side words को याद करना है और राइट भी करना है और चार्ट पेपर पर भी न्यूस पेपर से cut out करके paste करना है उस चार्ट को steple करेंगे इस पेज के साथ ओके अलाफीस